हम सबका ये मानना है कि spirituality थोप ही नहीं जा सकती, वो जगा ही जा सकती है, ये प्रेम के जैसा है, तुम प्रेम किसी के उपर थोप नहीं सकते हैं, हाँ, तुम प्रेम किसी के अंदर जगा सकते हो, तुम अपना ऐसा बरताव ऐसा कुछ अपने में बदलाव लाके, ऐसा पढ़नी है, तुम्हें ये शास्त्र पढ़ने है, बच्चा बैटके पढ़ेगा, तुम्हारे डर के कारण, लेकिन जब जब वो बड़ा होता जाएगा, उसके अंदर का भी एक इगो है, हम माब आप ये भूल जाते हैं, कि बच्चा जब तक छोटा है, तब तक हर चीज, ब लेकिन जैसे जैसे वो बड़ा होगा, वो बड़ा होगा, वैसे उसके अंदर का इगो भी बड़ा होता है, अब जब बड़ा बच्चा, अब उसको तुम्हें ये करना ही करना है, वो उल्टा उससे दूर भागता है